हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, welcome back to my channel. मैं हूं Rakhee Panwar. तीज आने वाली है, रक्षाबंधन आने वाला है और हम सभी चाहते हैं कि हमारी स्किन चमकती रहे, ग्लोइंग रहे। आज मैं आपके साथ एक ऐसा फेस पैक शेयर करूंगी जिसको आप अभी से लगाना स्टार्ट कर देंगे तो तीज तक, रक्षाबंधन तक आपके फेस पर इतना ज़्यादा ग्लो आ जाएगा कि आपको फेशियल कराने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इस फेस पैक की सबसे अच्छी बात है ये आप एक बार बनाकर रख लें और छः महीने तक आप इसको लगा सकते हैं। हमने इसको ड्राई पाउडर बनाकर रखना है और जब भी आपने इसको लगाना है तो आपने आधा चम्मच ये पाउडर लेना है, इसमें रोज़ वाटर मिलाना है और अपने फेस पर लगा लेना है। इस फेस पैक के रिजल्ट बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। अगर आपने इसको एक बार लगा लिया तो एक बार में ही आपके फेस पर बहुत अच्छा सा ग्लो लेके आएगा और आप इसको बार बार लगाना चाहेंगे। देख लेते हैं इसके लिए मुझे क्या क्या चाहिए और उससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। यहाँ पर मुझे एक चम्मच चंदन चाहिए। चंदन मुहासे पैदा करने वाले बैक्टीरिया से लड़ने में मदद करता है, हमारी स्किन को एक्सफोलिएट करता है, सनबर्न को शांत करता है, सन टैन को हटाता है, उम्र बढ़ने वाले संकेतों को कम करने में मदद करता है, हमारी स्किन पर ग्लो बढ़ाता है, pigmentation को कम करता है, झाइयों को कम करता है, डार्क सर्कल को कम करता है और हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा ग्लोइंग बनाता है। अगर आप अपनी स्किन को तरोताज़ा, हाइड्रेट और चमकदार बनाए रखना चाहते हैं तो आप चंदन को अपनी स्किन पर जरूर लगाएं। एक चम्मच बेसन चाहिए। बेसन हमारी स्किन से टैनिंग को दूर करता है, पिंपल को ठीक करता है और हमारी स्किन पर ग्लो बढ़ाता है, डेड सेल्स को निकालता है, फाइन लाइन, झुर्रियों और pigmentation को कम करता है और हमारी स्किन पर कसाव लाता है। इसको लगाने से स्किन पर नमी लौट आती है और ये हमारी स्किन पर बहुत अच्छा सा ग्लो लेके आता है और हमारी स्किन से दाग धब्बों को हटाता है। एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी चाहिए। मुल्तानी मिट्टी हमारी स्किन से दाग धब्बों को हटाती है, कील मुहासों को हटाती है, हमारी स्किन पर ग्लो बढ़ाती है और हमारी स्किन को सॉफ्ट बनाती है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लोइंग रहे, चमकदार रहे, तो मुल्तानी मिट्टी को आप अपनी स्किन केयर रूटीन में जरूर शामिल करें। और यहाँ पर खाली बाउल में मैंने बेसन, चंदन और मुल्तानी मिट्टी को ऐड कर दिया है। यहाँ पर मैंने एक चम्मच रोज़ पाउडर लिया है और मैंने इसको घर पर तैयार किया है। रोज़ की पंखुड़ियों को मैंने सुखाकर पाउडर बना लिया था और मिक्सी में पीस लिया था। रोज़ पाउडर हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करता है और हमारी स्किन पर ग्लो बढ़ाता है क्योंकि इसमें बहुत अच्छी मात्रा में प्रोटीन होता है। हमारी स्किन से दाग धब्बों को हटाता है, झाइयों को हटाता है, डार्क सर्कल को हटाता है और हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा ग्लोइंग बनाता है। और यहाँ पर बाकी पाउडर के साथ मैंने इसको भी ऐड कर दिया है। यहाँ पर मैंने एक चम्मच गेहूं का आटा लिया है। गेहूं का आटा ना सिर्फ रोटियां बनाने के काम आता है, हमारी स्किन को निखारने का भी काम करता है। गेहूं के आटे में बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं जो हमारी स्किन को हीरे की तरह चमका सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपकी स्किन हमेशा ग्लोइंग रहे, चमकती रहे, तो गेहूं के आटे का फेस पैक आप जरूर अप्लाई करें। गेहूं के आटे का फेस पैक आपकी स्किन से झाइयों को हटाएगा, झुर्रियों को हटाएगा, फाइन लाइन को हटाएगा, आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाएगा, जितने भी दाग धब्बे हैं उनको हटाने में हेल्प करेगा।
यहाँ पर मुझे एक चम्मच ऑरेंज पील पाउडर चाहिए। इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं। ये चेहरे पर पनपने वाले बैक्टीरिया को ख़त्म करने में हेल्प करता है। इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है। ये हमारी स्किन को ग्लोइंग बनाता है और हमारी स्किन से झाइयों और झुर्रियों, फाइन लाइन और दाग धब्बों को हटाने में हेल्प करता है। ये एक ब्लीच की तरह भी काम करता है और एक स्क्रब की तरह भी काम करता है। हमारी स्किन को एक नेचुरल तरीके से ग्लोइंग बनाता है। और यहाँ पर मुझे आधा चम्मच कस्तूरी हल्दी चाहिए। कस्तूरी हल्दी हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। ये हमारी स्किन से pigmentation को दूर करती है, दाग धब्बों को दूर करती है, डार्क सर्कल को दूर करती है, बॉडी टैन को हटाती है, हमारी स्किन पर एक ग्लो लेके आती है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी स्किन हमेशा ग्लोइंग बन रहे तो आप कस्तूरी हल्दी को अपनी स्किन केयर रूटीन में जरूर शामिल करें। और यहाँ पर मैं इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। आपने इसी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स करके एक एयर टाइट कंटेनर में डालकर रख लेना है। एक बार बनाकर रख लें और छः महीने तक आप इसको यूज़ कर सकते हैं। वीक में आपने इसको तीन बार लगाना है। लगाने का तरीका बहुत आसान है। आपने आधा चम्मच पाउडर लेना है और उसमें रोज़ वाटर मिक्स करना है और एक पेस्ट बना लेना है और अपने फेस को वॉश करके अपने फेस पर लगा लें और 15 मिनट के लिए सूखने के लिए छोड़ दें। उसके बाद 5 मिनट मसाज करें और उसके बाद अपने फेस को वॉश कर लें। अगर इनमें से आपके पास कोई भी इंग्रेडिएंट नहीं है तो टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो भी है आपके पास उसको मिलाएं, इसी तरह से फेस पैक बनाएं और अपनी स्किन पर लगाएं। आज से लगाना स्टार्ट कर दें तो तीज तक आपके फेस पर इतना ग्लो आ जाएगा कि आपको फेशियल कराने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और कोशिश करें कि आप इसको शाम को ही लगाएं। जब आप इसको पहले दिन लगाएंगे तो पहले दिन ही आपको अपने फेस पर बहुत ज़्यादा फ़र्क दिखेगा। आपके फेस पर बहुत अच्छा सा ग्लो नज़र आने लगेगा। अगर आपके फेस पर झाइयाँ हैं, दाग धब्बे हैं, डार्क सर्कल हैं, डार्क स्पॉट्स हैं तो वो भी आपको कम होते नज़र आने लगेंगे। और ये फेस पैक आपको इतने ज़्यादा अच्छे रिजल्ट देगा, आपके फेस को बहुत ज़्यादा ग्लोइंग बनाएगा, स्पॉटलेस बनाएगा। तो इसको आप बनाकर जरूर ट्राई करना और उसके रिजल्ट मेरे साथ जरूर शेयर करना। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को शेयर कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।